दोस्तों, खेती किसानी से जुड़े हुए आज के इस ब्लॉक में आप सभी का स्वागत है। और आज हम आपको दिखाएँगे कि आलू की खेती कैसे की जाती है और आलू की खेती को करने में क्या क्या चीज़ें उपयोग में लाई जाती हैं। आलू का खेती के बारे में पूरी जानकारी आपको देंगे। तो सबसे पहले आप सभी को हमारा नमस्कार, मैं हूँ सूरज प्रजापति और आप देख रहे हैं हमारा channel happy Hind Suraj Prajapati. तो आइए दोस्तों शुरू करते हैं आज के इस ब्लॉक में आलू की खेती के बारे में। दोस्तों सबसे पहले हम बताना चाहेंगे, आप दे, देख रहे हैं हमारे बगल में जो भी है दिखाई दे रहा है, सब आलू की खेती की गई है। और हमारे गांव में मदनपुरा हमारा ग्राम सभा है, चलौल महाराजगंज के अंतर्गत आता है। तो हमारे गांव में बहुत बड़े पैमाने पर आलू की खेती की जाती है। तो दोस्तों देखिए आलू का खेत है और इसमें मिट्टी चढ़ा दिया गया है और दूसरा पानी इसमें चल गया है। और इधर बगल में आपको दिखा रहे हैं, इसमें अभी एक पानी चला है और अभी इसमें मिट्टी नहीं चढ़ाया गया है। इसको हम हमारे खेत का ही है, हम इसे खाब रहे हैं और इसमें मिट्टी चढ़ाया जाएगा। तो दोस्तों सबसे पहले आपको बताना चाहेंगे, जो आलू की खेती है वो इसका बुआई अक्टूबर से लेकर नवंबर महीने तक किया जाता है और जन जनवरी के लास्ट यानी जनवरी फरवरी मार्च तक इसकी मतलब आलू का पैदावार हो जाता है और इसे खन कर मार्केट में बेच दिया जाता है। जो आलू हम अपने सब्जी के रूप में इस्तेमाल करते हैं और किसी भी फंक्शन हो, बिना आलू का कोई भी मतलब शादी ब्याह हर चीज़ में आलू मतलब सब्जी बनाया जाता है। और यही ऐसा एक सब्जी है जो पूरे बारह महीने हमें अपनी थाली में दिखाई देता है। और आलू का स्टॉक हो जाता है, इसका बड़ा बड़ा गोदाम बनाया जाता है और शीत घर जिसे कहते हैं उसमें आलू को मतलब स्टोर कर दिया जाता है और साल भर मार्केट में निकाल कर इसके आसानी से बेचा जाता है। तो दोस्तों ये तीन महीने का फसल है, जो साठा साठ दिन यानी जो सफ़ेद आलू हम लोग खाते हैं जिसे साठा बोलते हैं हमारे देहात की भाषा में, वह साठ दिन में तैयार हो जाता है। और जो ललका आलू यानी सेवन हुआ और भी तरह के जो लाल आलू होते हैं वह तीन महीने यानी नब्बे दिन के अंदर उस आलू को खन लिया जाता है, आलू का पैदावार हो जाता है। दोस्तों हमारे पूर्वांचल में आलू इधर हमारे महाराजगंज जिले में देखा जाए तो अधिक मात्रा में आलू की मतलब बुआई की जाती है। सब्जी में बहुत बेहतर इसका पैदावार है और मुनाफा भी अच्छा मिलता है। बस इसको शीतलहर से बता बचाना होता है, कभी कभी पाला इसमें लग जाता है तो इसके लिए दवा का छिड़काव भी किया जाता है। बगल में आप देख रहे हैं इधर सरसों लगाया गया है। तो आलू हमारे वहाँ बड़े पैमाने पर की जाती है। तो दो से तीन पानी इसमें चलाया जाता है और दवा भी दो तीन बार इसका छिड़काव कर दिया जाता है। और इसको कुदाल से भी मतलब मजदूर भी बो देते हैं। और अभी तो टेक्नोलॉजी आ गया है, ट्रैक्टर वाला मशीन आ गया है, जिससे आलू आसानी से इसको बो दिया जाता है और ट्रैक्टर वाले में मिट्टी नहीं चढ़ाया जाता है और जो हाथ से बोया जाता है उसमें खरपतवार हो जाता है तो उसको उसको थोड़ा खाप कर मिट्टी चढ़ा दिया जाता है। देखिए कितना शानदार इधर आलू आपको दिखाई दे रहा है। तो तो देखा जाए तो हमारे ग्राम सभा में लगभग हर परि किसान आलू की खेती करता है और यह अच्छी फसल है और अच्छा पैदावार भी मिलता है। गेहूं और मसूरी ये सब जो इनके अपेक्षा इसमें अच्छा अच्छा लाभ है और मेहनत भी है लेकिन लाभ भी अच्छा है। तो इस तरह से देखा जाए तो हमारे इधर पूर्वांचल में आलू की बम्पर पैदावार भी होती है और आलू भी एक नकदी फ़सल के दायरे में ही आता है। इसको बेचकर मार्केट में बाज़ार में कहीं पर भी हम ले जाकर इसको आसानी से बेच देते हैं। खेत में भी व्यापारी लोग आते हैं और आलू को आसानी से खरीद लेते हैं। तो दोस्तों, आपको आज का खेती बाड़ी का जो ब्लॉक आलू पर हमने वीडियो बनाया, आपको कैसा लगा कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा। और मिलेंगे अगले वीडियो में, तब तक के लिए आपसे विदा लेते हैं। धन्यवाद। जय हिंद दोस्तों, जय जवान, जय किसान।